जाने माने संग्रक्षंग जीव विज्ञानिक थॉमस यूजीन लवजॉय ने 1980 में बायलोजिकल और डाइवर्सिटी शब्दों को मिलाकर बायलोजिकल डाइवर्सिटी या जैविक विविदिता शब्द प्रस्तुत किया क्यूंकि ये शब्द दैनिक उपियों के लिहाज से थोड़ा बड़ा महसूस होता था इसलिए 1985 में डाइवर्सिटी या जैविक विविदिता शब्द की खोज की मूल शब्द के इस लगू संस्क्रण ने तुरंथ ही वैश्विक सुईकारिता प्राप्त कर ली शायद ही कोई दिन जाता हो जब हम इस शब्द के संपर्क में नहीं आते हैं समाचार पत्रों और शोद पत्रों में उद्रित ये शब्द आसानी से समक्ष आ जाता है यदि दूर स्तित आकाश गंगा से कोई अन्य ग्रही एलियन आया हुआ हमारे ग्रह प्रित्वी पर ब्रह्मन करे तब सबसे पहले जो बात उसको अचंबित करेगी वैशायद हमारे जीवन की अती विशाल विविदिता होगी हम मानव के लिए भी ग्रह पर उपस्तित जीवित विबिन जातियां स्पीशीज जिनके साथ हम रहते हैं हमें आश्चरे चकित किये बिना नहीं चोड़ती सामाने मनुश मुश्किल से विश्वास करेगा कि हमारी प्रित्वी पर 20,000 चीटियों की जातियां तीन लाख बीटल 27,000 मत से जातियां तथा 20,000 से अधिक अधिपादप आर्किट की जातियां हैं एकॉलिजिस्ट तथा जैव विकास विग्यानिक इस विविदिता के महत्व को कुछ अवश्क प्रशन पूछ कर समझने की कोशिश कर रहे हैं जैसे की इतनी विविदिता क्यों हैं? क्या ये महान विविदिता प्रित्वी के इतिहास में पहले से उपस से थी? ये सब विचितरताएं कहां से आई जीव मंडल के लिए ये विवदिता क्यों और कैसे महत्वपूर है यदि ये विवदिता कम होती तो क्या जीव मंडल का कार्य अलग होता मानव जीवन इस विवदिता से किस प्रकार लाभामवित है मेरा नाम नकीब महदी है और आज हम इस शंकला के पहले भाग में इन कुछ प्रशनों के उत्तर तलाश करेंगे जैसे के जैविक विविद्दा क्या होती है और इसके महत्वफूप पकार जैसे के अनुवांचिक विविद्दा जिसे हम जैनिटिक डाइवरसिटी भी कहते हैं जातिये विविद्धा, species diversity और पारिस्तितिक ये विविद्धा, जिसे हम ecological diversity भी कहते हैं इसके बाद हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि पृत्वी तथा भारत में कितनी जातियां हैं आईए हम बात करते हैं जै विविद्धा के माइने के बारे में इतने अधिक परियुक शब्द के लिए कोई एक आदर्ष परिभाषा का ना होना वाकई आश्चरे जनक है परन्तु शब्द के अर्थ से ही इसके माइने समझ में आ जाते हैं आकेकार सब ही जानते हैं कि जैविक का अर्थ एक जीव जगत है और विविद्धा का शब्द शाब्दिक अर्थ प्रकार बायो डैवर्सिटी के पहले हिस्से बायो का अर्थ निकालने में कोई भी दुविदा नहीं है ये शब्द जीवन या सजीव को इंगित करता है इस हिसाब से जैविक विविद्धा अत्वा जैविक विविद्धा का सीधा अर्थ है जीविद संसार की विविद्धा है कम से कम मोटे तोर पर तो इसका यही अर्थ समझ में आ सकता है परंतु विविदता शब्द की व्याक्या कई तरह से की जा सकती है इस से जीवन के विविद पहलूँ का अध्यन करने वाले विज्ञानिकों की चर्चा में सुक्षम्भेद उत्पन हो जाते हैं इसलिए विविदता के अंतरगत ना सिर्फ एक प्रजाती के अंदर पाई जाने वाली विविदताएं आपितु विभिन परी जातियों के मद्य अंतर और पारिस्थितिकिये तंत्र के मद्य तुल्नात्मक विविदता भी शामिल की जाती है एक साधारण व्यक्ति जब शब्द जय विविद्धा का प्रयोग करता है तो उसका जो तात्पर्य होता है पर दरसल प्रजातिय जय विविद्धा है एक प्रजाती का अर्थ है ऐसे प्राणियों का समू जो ऐसी संतिती पैदा करने की शम्ता रखते हो जो खुद जनन शम्ता रखती हो एक सामाने आदमी के लिए इस शब्द के अंतरगत कबूतर से लेकर हाती और अनार से लेकर शलजम तक समस्थ प्रजातियां सिम्लित है जिस पर्यावरण में वह रहते हैं अर्थात पारिस्थिति किये तंत्र भी शामिल है इसमें जीवों के अंदर और उनके मद्धे की विविद्दाओं को भी द्रिष्टिगत रखा जाता है इसमें एक दूसरे के ऊपर प्रभाव डालने वाले समुदाए भी सिम्लित है इस द्रिष्टि से अगर देखा जाए तो जैव विविद्दा विभिन पारिस्थिति किये तंत्रों में उपस्तित जीवों के बीच तुलनात्मक विविद्दा का आकलन है ये एक महत्वपूर्ण संकल्पना है क्योंकि सभी जीव और उनका पर्यावरण एक दूसरे पर अतियंत नस्दीकी से प्रभाव डालते हैं इस पर्यावरण में कोई भी बदलाव या तो जीव के विलुप्त होने का कारण बनता है या फिर उनकी संक्या में विस्पोटक बड़ोतरी का कोई भी प्रजाती अपने पर्यावरण के प्रभाव से अंच्वी नहीं रह सकती है इसी प्रकार किसी प्राणी या वनस्पती की संक्या में कमी या व्रिद्धी इनके पर्यावरण में परिवर्तनिय प्रभाव डालता है इस से अन्य प्रजातियों के जीवन पर भी प्रभाव पड़ता है व्रहत रूप से देखा जाए तो वनस्पतियां, प्राणियों और सूक्ष्म जीवियों के अती विविदताओं का आधार समझा जा सकता है जीन से प्रजाती तक और उनके पारिस्थितिकिये तंत्र के साथ इसलिए जैविविदता की सबसे स्पष्ट परिभाशा होगी जैविक संगठन के सबी इस तरों पर पाई जाने वाली विविदताएं ही जैविविदता है इस दिरिष्टिकोन को समझने वालों के लिए सुईकार्य परिभाशा किसी शेत्र के जीनों, प्रजातियों और पारिस्थितिकिये तंत्रों की संपूर्ता होगी फिर भी जैसे कि किसी भी धार्णा को दर्शाने वाले शब्दों के साथ होता है ये शब्द स्वय में एक गहन आकलन की योगिता रखता है इसलिए आमतोर से प्रजाती विविदा के लिए परियुक्ट प्रसंग जो किसी प्रजाती की मौझूद विविदाओं का आकलन है के स्थान पर हम अंतर जाती विविदा को प्रयोग कर सकते हैं जो विभिन जातियों के मद्धे विविदाओं को दर्शाता है ये अबादी या जीव संख्या के बीच जननिक भेदों के साथ ही एक ही प्रजाती के सदस्यों के मद्धे विविदाओं को भी दर्शाता है हम पारिस्तितिकिये विविदिताओं की भी चर्चा कर सकते हैं जो संगठन के उच्चे तरस्तर पारिस्तितिकिये तंत्र की विविदिता है जीव विज्यानी के नजरिये से जैव विविदिता जीवों एव प्रजातियों तथा उनके मद्धे प्रभावों का संपूर वन करम है वे इस बात का अध्यन करते हैं कि प्रित्वी पर जीवों की उत्पत्ती कैसे हुई किस प्रकार वे विलुप्त हुए बहुत सी प्रजातियां समाजिक परवर्ती की होती है जो अपनी प्रजाति के अन्य सदस्यों एवं अन्य प्रजातियों से पारस परिक्रिया कर अपने जीवित रहने की दर को अधिक्तम रखती है ऐसी प्रजातियां जीव विज्ञानियों के लिए विशेश आकर्शन होती है हमारे जैव मंडल में ना केवल जातिये यानि की स्पीशी स्तर पर बलकि जैविय संगटन के सभी स्तरों पर कोशिकाओं के व्रहित आणू से लेकर जीवोम बायोम तक बहुत विविद्दा मिलती है जैव विविद्दा शब्द सामाजिक जीव विज्ञानिक एडवर्ड विलसन द्वारा जैविक संगटन के प्रतिक स्तर पर उपस्तित विविद्दा को दर्शाने के लिए फ्रचलित किया गया है इसमें से अती महत्वपूर्ण है अनुवांशिक विविद्दा एक जाती अनुवांशिक स्तर पर यानिकी जैनेटिक डिवर्सिटी के स्तर पर अपने वित्रन शेत्र में बहुत विविद्दा दर्शा सकती है हीमाले की विभिन श्रेणियों में उगने वाले औशद्धिय पादप रॉल्फिया वमिटोरिया की अनुवांशिक विविद्दा उसके द्वारा उत्पादित सक्रिय रसायन रैस्परिन की शमता तता सांदर्ता से संबद्दित हो सकती है भारत में पचास हजार से अधिक अनुवांशिक रूप में भिन धान के तथा हजार से अधिक आम की जातियां है अनुवांशिकी विग्यानियों का मानना है कि वास्तिविक जैव विविद्दा जीनिक विविद्दा पर ही निर्भर करती है उनके लिए जै विविविता जीनों की विविविता से भी संबंद है वे म्यूटेशन यानी उत परिवर्तन जीन विनमे एव डियने के स्तर पर होने वाली परिवर्तनात्मक सक्रियता जिससे विकासवाद को मिलता है जैसी क्रियाओं का अध्यन करते हैं हाला कि अत्यन्त विस्तृत जीनों मैपिंग एवं अनुवान्शिक्ता जिसके अध्यन में बहुत समय लगता है कि बिना जैनिक जै विविविता को मापना आसान नहीं है हाला कि कार्यशली में दिखाई देने वाले अंतरों के बावजूद सभी विविविता की महत्व एवं जहां तक संभव हो इसे परिरक्षित रखने की आवशक्ता पर एकमत है दूसरा जातिय यानि Species Diversity जातिय विविता ये भिंता जातिय स्तर पर है उधारन पच्चमी घाट के उभेचर जातियों की विविता पूर्वी घाट से अधिक है तीसरा पारिस्थितिक ये विविद्दा यानि एकलोजिकल डाइवर्सिटी ये विविद्दा पारी तंत्र स्तर पर है जैसे की भारत के रेगिस्तान, वर्शावन, मैंग्रोव, कोरल रीफ, आदर भूमी, एस्टरी तथा एलपाइन मीडोज की विविद्दा स्कैंडिनेव पारिस्थिति विविद्दा का अध्यन ना सिर्फ प्रजातियों के संधर्ब में करते हैं, आपितु प्रजाति के निकट्तम वातावरण और उस व्रहद परिशेत्र जिसमें वे निवास करते हैं के संधर्ब में भीत करते हैं, प्रति एक पारिस्थिति के तंत्र में एक सामगरता का हिस्सा होते हैं, जो ना सिर्फ अन्य जीवों, बलकि उनके चारों और मौजूद वायू, जल और मिट्टी से भी परस पर प्रभावित होते हैं। यही वे पहलू है जिस पर ज्यादा तर पारिस्थिति के अध्यन केंदरित होता है। प्रकृति के इस सम्रिद जै विविद्दा को एकत्र होने में विकास के लाखो वर्ष लगे। लेकिन जातिय शती यदि इसी दर से जारी रही, तब हम इस संपद्दा को दो शताबदी से भी कम समय में खो सकते हैं। आजकल संसार के अधिकतर लोगों के लिए इस ग्रह पर हमारे जीवन तथा रक रकाव के लिए जै विविद्दा वा इसका संग्रक्षन एक अतिय अवशक और महत्वपूर्ण अंतराश्ट्रिय पर्यावरिय मुद्दा बना हुआ है। प्रिथवी तथा भारत में कितनी जातियां यानि स्पीशीज हैं। अब तक खोजी तथा नामित जातियों के प्रकाशित साक्षेओं एव तथियों से हम जानते हैं कि आज तक कितनी जातियां अंकित की गई हैं। लेकिन पृत्वी पर कितनी जातियां हैं इस प्रशन का उत्तर देना आसान नहीं है। IUCN, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources के अनुसार अब तक दर्शाई गई जन्तू वा पादपों की कुल संख्या 1.5 मिलियन से कुछ अधिक है। लेकिन हमें ये ग्यात नहीं है कि अभी और कितनी जातियों की खोच तथा व्याक्या शेश है। देखा जाए, ट्रॉपिकल इलाके की तुलना में टेम्परेट इलाकों की स्पीशीज इन्वेंटरी अधिक पूर्ण है। दुनिया में कितनी जाती विविदा हैं, इसको जानने के लिए बायोलोजिस्ट एक स्टाटिस्टिकल तुलना में लगे हुए हैं। विज्ञानिकों ने गहन रूप से अध्यन किये गए खीटों के सम्हू की ट्रॉपिकल और टेम्परेट जातियों की सांकिकिये तुलना कर उनके परिणामों के अनुपात को जन्तू वा पादपों में अनुमानित कर पृत्वी की कुल चातियों का आंकलन किया। कुछ चरम आंकलन की परास 20 से 25 मिलियन है लेकिन रॉबर्ट में द्वारा दिये गए एक अधिक संतुलित तथा वैज्ञानिक रूप से शुद आंकलन वैश्विक जातिये विविदा को लगभग 70 लाक 7 मिलियन तक मानता है। आईए पृत्वी की जै विविदा के कुछ रौचक पहलों को वर्तमान में उपलब्ध जातिये सूचियों के आधार पर देखें। सभी आकलन जातियों में से 70 परतिशत से अधिक जन्तु यानि आनिमल्स हैं। जबकि शेवाल यानि प्लांट्स, कवक फंजाय, ब्रायोफाइट्स, अवरित बीजी, जिम्नोस्पर्म्स तता अनावरित बीजीयों, एंजियोस्पर्म्स जैसे पादपों को मिलाकर 22 परतिशत से अधिक नहीं है। जन्तों में कीट सबसे अधिक सम्रिद जाती वर्ग समू हैं, जो संपूर जातियों के 70 परतिशत से अधिक हैं। इसका अर्थ ये है कि इस ग्रह में प्रतिएक 10 जन्तों में 7 कीट हैं। कीटों की इस अत्याद्मिक विविद्दा को हम कैसे समझाएं। संसार में कवक यानी फंजाय, जातियों की कुल संख्या, मचली, उभायचर, अंफिबियंस, सारी सर्फ यानी रेप्टाइल्स, तथा स्तंधारी मैमल्स से अधिक हैं। ये बात ध्यान में होनी चाहिए, कि ये आंकलन प्रोकेरियोठ की संख्याख नहीं बताते। जेव विज्ञानिकों को ये पक्का विश्वास नहीं है कि प्रोकेरियॉटिक जातियों की संख्या कितनी ओ सकती है। समस्या ये है कि पारंपरिक वर्गी करण के तरीके सूख्ष्म जीवियों यानि माइक्रो और्गानिजम्स को पहचानने के लिए उचित नहीं हैं, तता बहुत सी जातियां प्रियोक शाला में कल्चरेबल नहीं हैं. यदि इन जातियों को समझने के लिए जैव रसायनिक अत्वा आणुक तरीके अपनाते हैं, तब इनकी विविद्दा लाखों में पहुच सकती हैं. यद भी भारत का भूमी शेत्र विश्व का केबल दो दशमलक चार प्रतिशत हैं, लेकिन इसकी वैश्विक जातिय विविद्दा आठ दशमलक एक प्रतिशत हैं. यही कारण हैं कि संसार के बारा महा विविद्द देशों में भारत भी एक हैं. भारत में लगभग 45,000 पा के तत्वाधान में की गई हैं. भारत को फसनों की विवद्दा का केंद्र माना जाता है. यह खेती की कई वरस्पतियों की उत्पती के बारा केंद्रों में से एक हैं. भारत को चावल, अरहर, आम, हल्दी, अजरक, गन्ना, गूसबेरी, आदी की 30,000 से 50,000 किजमों का खोज का केंद्र माना जाता है. और दुनिया में क्रिशी के सयोग प्रदान करने में भारत का सात्वा स्थान है. भारत बहुत से जंगली और पालतू पशुओं का आवास है. दुनिया के जैविविद्दा हॉट्सपोट ऐसे छेत्र हैं जहां स्थानिय प्रजातियों की भरमार ह ऐसे दो छेत्र भारत में हैं. जैविक हॉट्सपोट जैविविद्दा विशेशग्य डॉक्टर नॉर्मन मेयर्स ने सबसे पहले इन जैविविद्दा हॉट्सपोट को पहचाना और 1988 और 1990 में प्रकाशित अपने दो लेखों में इन्हें प्रस्तुत किया. अधिकांश उष्णिकटी बन दिये यानि ट्रोपिकल शेत्रों और जंगली इलाकों में मौजूद हैं. 1988 में किये गए अधियन में पहचाने गए 18 हॉट्सपोट में से दो भारत में खोजे गए. ये दो शेत्र पश्चमी घाट और पूर्वी हिमालिया थे. हाल ही के संशोदित 25 पूर्व हॉट्सपोट शेत्रों में सिमलित हैं. इसके साथ ही भारत में ऐसे 26 मानियता प्राप्त स्थानिक केंद्र हैं जहां आज तक पहचाने गए और वर्नित पुष्पिये पौधों में से लगबग एक तियाई पौधे पाए जाते हैं. पश्चमी घाट हॉट्सपो से गुजरात तक 1600 किलोमीटर तक फैला हुआ है. पश्चमी घाट दक्षिन पश्चमी मौनसून हवाओं को रोकता है. इसलिए इन पहाणियों की पश्चमी धलानों पर हर साल भारी बारिश होती है. जाडिदार जंगल, पत जड़ी एवं उश्नकट बंदी, वर्शावन, परवर्तिय जंगल और धलानदार घास के मैदान है. यहां सभी कुछ पाया जाता है. भारत बर्मा होट स्पोट, ट्रॉपिकल एवग्रीन रेन फॉरेस्ट, एशिया के गंगा ब्रहंपुत्र निम्न भूमी का 23,73,000 वर किलोमीटर छेतर घेता है. इस होट स्पोट में पा आर्द्र सदाबाहार, शिश्क सदाबाहार, पत जड़ी, एवं परवतिय वन सिमलित है. जाड़िदार वन, काश्ट वन और बिक्रे हुए बंजर वन भी कहीं कहीं पाये जाते हैं. इस शेत्र में निम्न भूमी, बार से तयार दलदल, कच्छ वनस्पतियां जैसे मैंग्र यदि रॉबर्ट में के वैश्विक आकलन को सुईकार करें, तब अभी तक कुल 22 परतिशत जातियों की ही खोज हुई है. इस अनुपात से भारत की विव्धता का आकलन करें तो एक लाख से अधिक पादब तथा तीन लाख से अधिक जनतु जातियों की खोज तथा अशिक्चित मानव शक्ति थता समय की अवशक्ता होगी. ये स्तिति और भी अधिक भयावे हो सकती है जब हम महसूस करते हैं कि बहुत सी जातियां खोज करने से पहले ही विलुप्त हो रही है. प्रक्रति की जैविक पुस्तकाले उसमें संग्रहित पुस्तकों के शीर्षक के सूची बंद करने से पहले ही विनष्ट हो रहा है. तो बच्चों अगर संग्षित में समझें तो लगबग 3.8 billion वर्ष पहले पृत्वी पर जीवन की उत्पती के समय से पृत्वी पर जीवों में बहुत अधिक विविदिकरण हुआ है. जैविविदिता, जैविय संग अधिक महत्वपूर्ण है और सभी संग्रक्षन के प्रयास इन सभी स्तरों पर विविदिता को सुरक्षित करने के उद्देशे से किये गए हैं. संसार में 15 लाग से अधिक जातियों के साक्षे एकत्रित किये जा चुके हैं. लेकिन पृत्वी पर लगबग 60 लाग जातिय खोज तथा नामकरण के इंतिजार में हैं. जिन जातियों को नाम दिये जा चुके हैं, उनमें 70 परतिशत से अधिक जनतू हैं, इनमें भी लगबग 70 परतिशत कीट हैं. इसमें कवकों की संख्या सभी कशे रुख प्राणियों की तुलना में अधिक हैं. भारत लगबग 45 हजार पादब जातियों तथा इससे दुगनी जनतू जातियों के साथ विश्व के बारा महा विविदिता वाले देशों में एक हैं. बच्चों, आज इस अध्याय में हमने जैव विविदिता के बारे में जाना, अभी इस अध्याय में काफी कुछ शेश हैं, जिसे हम बारे में हैं, छिसे हम दुगा एक हुगना चहा विविदा न install पते हैं. बच्चों, पडि़न सेव मेंविदा आए yा विश्या में कार दिए विव록ky कानी झाले में के लिवाँ हैं एक हैं, पिरा जिवे हैं, निवा में जाति खी एके लारे दो कारी em जाना, यारे. झाल झाल